तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये जो वीडियो है ना, ये Urdu For Beginners यानी कि UFB का पार्ट 34 है। जी हाँ, 34। और जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि मैं जुमला लिखना, उर्दू में कैसे जुमले को लिखा जाता है, जुमला लिखना सिखा रही हूँ, और वो भी नहीं तो प्रेजेंट टेंस का। वैसे तो आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे ना tense, present, past and future. और जिस तरह आप लोग इंग्लिश में सेंटेंस को बनाते हैं, प्रेजेंट टेंस में चार आता है, यानी कि प्रेजेंट टेंस के चार type, simple present tense, present present continuous tense, present perfect tense और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो जिस तरह आप लोग इंग्लिश में सेंटेंसेस को बनाते हैं, उसी फंडे को, उसी मेथड को मैं उर्दू में लेकर आ गई हूँ। जी हाँ, प्रेजेंट टेंस के जितने भी सेंटेंसेस हैं उसको मैं उर्दू में लिखना और पढ़ना आप लोगों को बता रही हूँ। और इसके पहले वाले वीडियो में यानी कि पार्ट 33 में मैं आप लोगों को सिंपल प्रेजेंट टेंस से बने सेंटेंसेस को उर्दू में लिखना और पढ़ना बता दी थी। सिंपल प्रेजेंट टेंस के सेंटेंसेस मतलब उस तरह के सेंटेंसेस जिस सेंटेंस के लास्ट में ता है, ती है और ते है आते हैं। जैसे कि वह जाता है, वह जाती है, वे लोग जाते हैं, वे लोग खाते हैं, वे लोग दौड़ते हैं, जिसके लास्ट में ता है, ती है, ते है आता है, उस तरह के सेंटेंसेस को हम लोग कहते हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस से बने सेंटेंसेस को, जुमले को कैसे उर्दू में लिखा जाता है और कैसे पढ़ा जाता है, इसके पहले वाले पार्ट में यानी कि पार्ट 33 में बता चुकी हूँ। आप लोग अगर वीडियो नहीं देखे तो ज़रूर देख लीजिएगा। और उसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग पार्ट 34 में भी सिंपल प्रेजेंट टेंस यानी कि जिस सेंटेंस के लास्ट में ता है, ती है, ते है आता है, उस तरह के सेंटेंसेस को लिखना और पढ़ना सीखेंगे। लेकिन इसमें क्या, क्यों, कैसे, कहाँ, इस तरह के सेंटेंसेस होंगे, ठीक है। और इस तरह के जुमले को जिसमें सवाल पूछा जाता है कि तुम कहाँ जा रहे हो, तुम कहाँ जाते हो, वे लोग किस चीज़ से पढ़ाई करते हैं, ठीक है, वे लोग कैसे सोच पाते हैं। तो ये सवाल वाला जो जुमला होता है ना, जिस सेंटेंस में सवाल हो, क्वेश्चन हो, उस तरह के जुमले को उर्दू में सवालिया जुमला कहा जाता है, ठीक है ना। तो आज के इस वीडियो में कुछ इसी तरह के सेंटेंसेस को सीखने वाले हैं जो कि जिस सेंटेंसेस से क्वेश्चन पूछा जाता है, कहाँ, क्यों, कैसे, ठीक है। और आप लोगों को बता दूं कि काफ़ी, मतलब ऑनेस्टली मैं आप लोगों को बता रही हूँ, आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। इसीलिए वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा ताकि हर एक पॉइंट आप लोगों को समझ में आ सके। और अगर आप सच में, आपकी दिली ख्वाहिश है, आप दिल से चाहते हैं कि आप उर्दू को पढ़ना और लिखना सीख जाएं, उर्दू को कंप्लीट सीख जाएं, तो आप लोग भी हमारे साथ वीडियो को प्ले करके अपने पास कॉपी और कलम निकाल कर रख लें और जो जो मैं आप लोगों को पॉइंट बताऊंगी उस उस तरह आप लोगों को लिखना है और प्रैक्टिस करना है और पढ़ना भी है, ठीक है। तो I hope आप लोग वीडियो को प्ले करके कॉपी और पेन निकाल लिए होंगे और फुल्ली आप लोग रेडी हो गए होंगे उर्दू को सीखने के लिए, ठीक है। So now without any delay let's go to start. देखिए, इसके पहले वाले पार्ट में यानी कि पार्ट 33 में मैं आप लोग को होमवर्क दी थी, दो सेंटेंसेस को आप, आप लोगों को बताना था कि मैं क्या लिखी हूँ। तो चलिए आप लोगों को बता दे रही हूँ कि मैं क्या क्या लिखी थी, आप लोग मिला लीजिएगा कि आप लोग सही इसको पढ़ पाए हैं कि नहीं। तो देखिए, वाव है और ह है, हे है मतलब, तो वाव से वह, हे से ह, वह पढ़ा जाएगा वह, और गाफ से ग होता है, ये में अलिफ जुड़कर या है और प है और न, यानी कि ये ज्ञापन लिखा है, ठीक है। और ये अलिफ के अलिफ है, अलिफ से अ होता है, अलिफ के नीचे ज़ेर मानते हैं तो ए हो जाएगा, काफ से क और ये है और डाल से ड होता है, मीम के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर ये पढ़ा जाएगा एकेडमी, ठीक है। ये क्या पढ़ा जाएगा? Gyapan academy. जी हाँ, ये हमारे चैनल का ही नाम है। देखिए, उर्दू पढ़ने और लिखने और उर्दू को सीखने से ये काफ़ी आप लोगों को और हम सभी लोगों को फ़ायदा हुआ है कि किसी भी शब्द को आप आसानी से लिख भी पा रहे हैं और पढ़ भी पा रहे हैं, ये बहुत खुशी की बात है। अब देखिए, हम लोग का चैनल का नाम है Gyapan academy. Gyapan academy Urdu में इस तरह लिखा जाता है, आप लोग सीख भी गए और जान भी गए कि Gyapan academy को उर्दू में कैसे लिखा जाता है। I hope आप लोगों को याद रहेगा कि हाँ, Gyapan academy उर्दू में इसी तरह लिखा जाता है, ठीक है। तो वह Gyapan academy से पढ़ाई करती है, कितना सिंपल है। दो तीन चीज़ें जो है ना आप लोगों को याद रख लेना है, जैसे कि ये वाला जो है, है उर्दू में, इसको इस तरह लिखा जाता है। ये वाला जो है हिंदी में इस तरह लिखा जाता है ना, इसको उर्दू में इस तरह लिखते हैं है। और ये वाला जो है, है ऊपर बिंदु वाला नौ वाला है, हिंदी में इस तरह लिखा जाता है ना, तो इसको उर्दू में इस तरह लिखते हैं, ठीक है, ये याद रख लेना है। और एक होता है हो, हो, तुम जाते हो, तुम खाते हो, तुम पीते हो, तो लास्ट में जो हो आता है ना, इसको उर्दू में इस तरह लिखा जाता है। और एक होता है हूँ, हाँ एक हूँ याद कर लीजिएगा, हूँ, हूँ को इस तरह लिखा जाता है, ठीक है। ये चारों जो है ना अगर याद कर लेते हैं तो फिर प्रेजेंट टेंस का झंझट ही ख़त्म, क्योंकि प्रेजेंट टेंस में लास्ट में है आता ही है। तुम जाते हो, तुम खाते हो, और चाहे प्रेजेंट कंटिन्यूअस क्यों ना हो, तुम जा रहे हो, वे लोग जा रहे हैं, वे लोग खा रहे हैं, तो लास्ट में है आ रहा है। तुम जा चुके हो, वे लोग जा चुके हैं, वे लोग खा चुके हैं, तो लास्ट में है है, हूँ, हो या फिर है आ रहा है, ठीक है। तो ये वाला जो है ना आप लोग याद कर लीजिएगा, लास्ट में आप लोगों को लिखने में भी और पढ़ने में भी आसानी रहेगी, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आएगा, आ गया होगा। दूसरा जो सेंटेंस है देखिए, इसको क्या पढ़ा जाएगा, ये है ते से तो और मीम से मा, तम तो पढ़ाएगा नहीं, तिम भी नहीं पढ़ाएगा, यानी कि तुम पढ़ाएगा, तुम। और ये है लाम, वाव और गाफ, लाम में वाव जुड़ा है तो क्या इसको लिव पढ़ेंगे? लिव तो नहीं, लिव तो पढ़ाएगा नहीं। लाम के ऊपर पेश और वाव जुड़कर ये क्या पढ़ाया जाएगा? लोग पढ़ा जाएगा, तुम लोग। और ये है हे से ह, मीम में ये जुड़कर क्या हो गया है मे, और शीन में हे जुड़कर शाह, तो हमेशा, ठीक है, क्या है ये हमेशा, तुम लोग हमेशा, हे में, हे में नून जुड़ा है हाँ, और सीन से सौ और ते के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़कर ते, तो तुम लोग हमेशा हंसते रहते हो, ये लिखा गया। तो ये दोनों सेंटेंसेस था जो कि होमवर्क के रूप में इसके पहले वाले वीडियो में दी थी, और आप सभी लोगों ने काफ़ी संख्या में बिल्कुल सही आंसर दिया था और Gyapan academy की तरफ से हार्ड भी मिला आप सभी लोगों को। तो इसी तरह आप लोग सही तरीके से पढ़ाई करते रहिए और जो भी होमवर्क मिलता है उसको हंड्रेड परसेंट जिम्मेदारी लेकर और बनाने की कोशिश करें। और इस तरह मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग बहुत जल्द उर्दू को कंप्लीट सीख जाएंगे। जी हाँ, पार्ट थर्टी थ्री तक ही तक के वीडियो को ही देखकर बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि हम लोग कंप्लीट उर्दू सीख गए हैं, जबकि ऐसा नहीं है। अभी बहुत सारी चीज़ों को आप लोगों को सीखना बाकी है। देखिए, सबसे पहला सेंटेंस मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, तुम स्कूल में क्या करते हो। सवाल पूछा जा रहा है कि तुम स्कूल में क्या करते हो। तो नॉर्मली आप लोग जान चुके हैं और याद भी हो गया होगा, बार बार आप लोग तुम पढ़ रहे हैं, तो तुम किस तरह लिखा जाता है आप लोग जान चुके हैं, इस तरह तुम लिखा जाता है। ते से त और ते के ऊपर क्या है, पेश, ते के ऊपर पेश जुड़कर तू हो जाएगा। एक मिनट, ये बड़ा वाला तू मैं लिख दी, बड़ा इस छोटा वाला ऊ रहेगा इसमें, है ना, तुम में छोटा वाला ऊ रहेगा, ठीक है, तभी तुम पढ़ा जाएगा तुम, ठीक। तो ते के ऊपर पेश जुड़कर ये छोटा वाला तू हो गया और माँ, मीम से माँ, ये हो गया तुम। और उसके बाद से स्कूल, स्कूल में देखिए आधा सौ है तो आधा, सबसे पहले सोचिए पूरा सौ को उर्दू में क्या कहते हैं, शीन कहते हैं, सिन कहते हैं ना, तो यहाँ पर आधा सौ है तो आधा सीन लिख दीजिए, ये हो गया आधा सौ। और यहाँ पर क्या है, कू, कौ को उर्दू में काफ कहते हैं, ठीक है, काफ लगा दिए और यहाँ पर काफ के ऊपर पेश लगाकर, पेश जोड़कर और इसमें वाव जोड़ देंगे तो ये कू हो जाएगा। क्योंकि हम लोग पेश नहीं लिखते हैं तो मन में मानेंगे, तो काफ के ऊपर पेश और वाव जोड़कर ये बड़ा वाला कू हो गया। और उसके बाद से लौ, लौ ले जाकर इसी में चिपका दीजिए तो ये हो गया स्कूल। क्या पढ़ा जाएगा इसको, स्कूल पढ़ा जाएगा। लेकिन उर्दू में यहाँ पर अलिफ लगा दिया जाता है, ठीक है। अगर आप स्कूल इस तरह से भी लिखते हैं ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्कूल जो है ना इस तरह से लिखा जाता है अलिफ लगाकर, ठीक है। आप चाहे तो अलिफ लगा सकते हैं, अगर नहीं भी लगाए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो तुम स्कूल में, अब में लिखिए, मीम से माँ होता है, ठीक है, और मीम से म तो हो गया, ये मैं मीम लिख दी। और उसके बाद से क्या है, यहाँ पर ए की मात्रा है, म में क्या है, ए की मात्रा है, तो ए की मात्रा में बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मीम के नीचे ज़ेर लगाकर और क्या करेंगे, बड़ी ये जोड़ देंगे। तो ज़ेर तो मन में मानेंगे, ये जोड़ दी मैं बड़ी ये, तो मीम के नीचे ज़ेर जुड़कर और ये बड़ी ये जुड़कर ये तो मे हो गया। लेकिन यहाँ पर क्या है, मे यानी कि ऊपर बिंदु वाला न है, इसके लिए नून गुन्ना का यूज़ करेंगे और इसमें चिपका देंगे। तो मीम के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़कर और इसमें नून गुन्ना जुड़कर ये हो गया मे, ठीक है, मे, ठीक। अब देखिए क्या, क्या तो लिखना आसान है, कौ को उर्दू में कहते हैं काफ और यहाँ पर आधा काफ लिख दीजिए, है ना, क्योंकि आधा कौ है, ठीक। और फिर या, या को उर्दू में कहते हैं ये और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ये हो गया क्या। तुम स्कूल में क्या और करते, तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, लिख दीजिए, ये हो गया काफ से क और इसी में रे चिपका दीजिए, रे से रा हो गया कर। और ते, त को उर्दू में क्या कहते हैं, ते कहते हैं, ते से तो त हो गया, लेकिन एक ही मात्रा में बदलने के लिए इसके नीचे ज़ेर जोड़कर, ज़ेर मानकर और बड़ी ये जोड़ दिए, तो ते के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़कर ते, तो करते, तुम स्कूल में क्या करते। और हो, हो को मैं आप लोगों को बताइए ना, याद रखिएगा, इस तरह से लिखा जाता है हो, हे के ऊपर पेश और वाव जुड़कर हो, बस सिंपल। तुम स्कूल में क्या करते हो, कितना आसानी से हम लोग लिख लिए।
अब इसी तरह आप लोग लिख कर पढ़ कर इस उर्दू में कहीं पर भी सेंटेंसेस लिखा हुआ है उसको पढ़ने की कोशिश करें, और अगर हिंदी में लिखा हुआ है तो उसको उर्दू में लिखने की कोशिश करें, है ना। इस तरह आप लोगों को लफ्ज़ों पर पकड़ बनेगा कि कौन सा लफ्ज़ किस तरह से लिखा जाता है। अब देखिए इतने मतलब पिछले वाले वीडियो आ, मतलब पिछला वाला वीडियो देखकर और फिर आज का वीडियो देखकर आप लोगों को इतना तो पता चल गया होगा कि हाँ है इस तरह से लिखा जाता है और एक है इस तरह से लिखा जाता है, हो इस तरह से लिखा जाता है और हूँ इस तरह से लिखा जाता है, तुम इस तरह से लिखा जाता है, हम इस तरह से लिखा जाता है, वह इस तरह से लिखा जाता है और मैं इस तरह से लिखा जाता है। इतना तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा। तो देख रहे हैं आप लोग अगर पढ़ेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो काफ़ी ढेर सारे नॉलेज को आप लोग गेन कर पाएंगे। ढेर सारे लफ्ज़ों का जो लिखने का जो तरीका होता है और किस तरह से लफ्ज़ों को लिखा जाता है वो आप लोग के माइंड में फिक्स होते चला जाएगा कि हाँ है इस तरह से लिखा जाता है, है इस तरह से लिखा जाता है, हो, हूँ, तुम, हम, वह, मैं। तो इस तरह आप लोग पढ़ेंगे और प्रैक्टिस करेंगे तभी आप लोग बहुत तेज़ी से उर्दू सीख पाएंगे। इसीलिए प्रैक्टिस मैटर्स मच, प्रैक्टिस करते रहिएगा, ठीक है। आगे देखिए, क्या वे लोग बाज़ार जाते हैं, बाज़ार में ज़ के नीचे बिंदु रहेगा, ठीक है। दूसरा सेंटेंस क्या है, क्या वे लोग बाज़ार जाते हैं, ये क्या वाला है, ये भी क्या वाला सेंटेंसेस था, सेंटेंस था यानी कि जुमला, और ये भी क्या वाला जुमला है। याद रखिएगा, मैं जब छोटी थी ना तो बार बार हर्फ, लफ्ज़ और जुमला में कंफ्यूज हो जाती थी कि ये हर्फ क्या है, लफ्ज़ क्या है, जुमला क्या है। एक बार तो किसी ने मुझसे पूछ दिया कि बताओ जुमला किसे कहते हैं, और मैं छोटी थी बता नहीं पाई, मुझको बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस हुई। उसके बाद से तो मैं इसको रट ही ली कि हाँ हर्फ को, हर्फ किसका, उर्दू में हर्फ किसको कहा जाता है, तो लेटर यानी कि अक्षर को कहा जाता है। लफ्ज़ किसको कहा जाता है, तो हाँ लफ्ज़ वर्ड यानी कि शब्द को कहा जाता है, और जुमला सेंटेंस यानी कि वाक्य को कहा जाता है। तो इस तरह आप लोग कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा जिस तरह मैं कंफ्यूज हो गई थी। आप लोग याद रखिएगा, हर्फ मतलब लेटर, लफ्ज़ मतलब वर्ड और जुमला मतलब सेंटेंस यानी कि वाक्य, जैसे कि ये एक वाक्य है, क्या वे लोग बाज़ार जाते हैं। अब चलिए इसको उर्दू में लिख लेते हैं। क्या, क्या अभी आप लोग लिखे यहाँ पर क्या, क्या जो है ना यहाँ पर लिखे, यही वाला क्या, यही वाला क्या, दोनों एक ही जैसा है, यानी कि क्या इसी तरह लिखा जाएगा, तो लिख दीजिए क्या, ये हो गया क्या। पहला ये जो शब्द है इस सेंटेंस का पहला शब्द यहाँ पर लिख दिए। और ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए कि हिंदी को हम लोग बाएं से दाएं की तरफ लिखते हैं और पढ़ते हैं, लेकिन उर्दू को दाएं से बाएं की तरफ लिखते भी हैं और पढ़ते भी हैं। तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। भले ही हिंदी इधर से इधर लिखा गया है, लेकिन उर्दू इधर से इधर लिखा जाएगा, यानी कि दाएं से बाएं की तरफ लिखा जाएगा और पढ़ा भी जाएगा। इसीलिए क्या भले ही इधर है, लेकिन उर्दू में क्या को हम लोग इधर लिख रहे हैं, ठीक है। तुम भले ही इधर था, लेकिन उर्दू में तुमको इधर लिख रहे हैं। स्कूल यहाँ पर है, मैं और फिर क्या करते और हो, उसी तरह क्या को मैं यहाँ पर लिख दी। और वे है, वे लोग, वे लोग या फिर वह लोग, बात एक ही है। तो वाव से वह और हे से ह, वह लिख देंगे तो भी इसको वह पढ़ा जाएगा फिर, या फिर वे पढ़ा जाएगा, इसको वह या फिर वे पढ़ा जा सकता है, ठीक है। तो क्या वह और लो, लो को लाम के ऊपर पेश और वाव जुड़ कर ये हो गया लो, ठीक है। और गाफ से ग, गाफ से ये वाला ग, तो ये हो गया लो और ये हो गया ग, लोग, ठीक है। बाज़ार, व को उर्दू में क्या कहते हैं? बे कहते हैं, और बे में अलिफ जुड़कर ये बा बना दीजिए, बा हो गया। और जा, जा को उर्दू में जे कहते हैं और जे में अलिफ जुड़कर जा बना दिए यहाँ पर, तो बा जा। और रा, रा को उर्दू में क्या कहते हैं? रा को उर्दू में रे कहते हैं, तो ये हो गया बाज़ार। कितना आसान है लिखना। उसी तरह है जाते, जा को उर्दू में जिम कहते हैं और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो जा, और फिर ते है, तो को उर्दू में ते कहते हैं और ते के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ते के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़कर ये हो गया ते, तो जाते। और हैं, देखिए ऊपर बिंदु वाला नौ वाला है है ये, तो इसको उर्दू में किस तरह से लिखेंगे? इस तरह से लिखेंगे हैं, ठीक है। तो क्या वह लोग बाज़ार जाते हैं? लास्ट में क्वेश्चन मार्क ज़रूर लगाइएगा क्योंकि ये क्वेश्चन वाला सेंटेंस है, क्वेश्चन पूछने वाला। यहाँ पर भी क्वेश्चन मार्क देखिए, और हिंदी में क्वेश्चन मार्क हम लोग इधर से लिखते हैं, लेकिन उर्दू में क्वेश्चन मार्क जो होगा वो इस तरह उल्टा दिलाएगा उर्दू में, ठीक है। चलिए, बहुत इसीलिए तो मैं बोल रही हूँ काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है और इनफैक्ट आप लोग काफ़ी नॉलेज गेन भी कर रहे हैं, ठीक है। तो वीडियो में नॉलेज तो ठूस ठूस कर भरा है, इसीलिए आप लोग ध्यान से समझिए। वह क्यों Gyapan academy से पढ़ता है। और हाँ, इसके साथ साथ जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझा रही हूँ ना, तो समझ में आ रहा है तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें दूसरों तक, और लाइक करना ना भूलें। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग लाइक करके ज़रूर जाएँ, लाइक कर दे जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों, छोटे बड़े भाई बहन जो उर्दू को दिल से सीखना चाहते हैं, जो उर्दू से मोहब्बत करते हैं, उन तक ये वीडियो पहुंचाने की कोशिश करें ताकि वो भी उर्दू को सीख सके, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे जब भी वीडियो अपलोड हो। वह वह को वह तो लिखना आसान है, लिख दीजिए वह, ये हो गया वह। और क्यों, अब देखिए यहाँ पर क्या है, क्यों, क्या तो हो गया, लेकिन ये क्यों वाला सेंटेंस है, है सेंटेंस है कि वह क्यों Gyapan academy से पढ़ता है। तो क्यों, क को उर्दू में क्या कहते हैं, काफ, लेकिन यहाँ पर आधा क है तो लिखिए यहाँ पर आधा क, ठीक। उसके बाद से क्या है, यो, यो है, यो, क्यों, तो यो है ना, यो को उर्दू में क्या कहते हैं, ये कहते हैं, ये हो गया ये। और ये ये में क्या है, ओ की मात्रा है, यो है, तो इस ये के ऊपर पेश मानकर इसमें वाव जोड़ दीजिए, तो ये के ऊपर पेश और वाव जोड़कर ये हो गया, तो की यो, क्यों हो गया। लेकिन यहाँ पर क्या है, क्यों है, यानी कि ऊपर बिंदु वाला नौ भी है, तो यहाँ पर नुगुन्ना जोड़ दीजिए। मैं आप लोग को बताई हूँ ना कि ऊपर बिंदु वाला ना हो या फिर ऊपर चांद वाला ना हो, इसके लिए हम नून गुन्ना का यूज़ करते हैं, ठीक है, जिसके ऊपर बिंदु नहीं होता है और जिसमें नून साफ साफ दिखाई दे, जैसे कि मन, मन आप लोगों को लिखना है तो यहाँ पर डायरेक्ट नौ दिखाई दे जा रहा है, तो इसके लिए हम लोग नून ज़ाहिरा का यूज़ करते हैं, या फिर इसको नून माकूफ भी कहते हैं, यानी कि जिस नून के ऊपर क्या हो, बिंदु हो, म और न, मन, इसमें क्या होगा, ये वाले नून का यूज़ होगा। लेकिन ऊपर बिंदु वाला ना या फिर चांद वाला ना हो, इसके लिए हम लोग कौन सा नून का यूज़ करते हैं, ये नून गुन्ना का यूज़ करते हैं। ये याद रखिएगा, बार बार बता दे रही हूँ ताकि आप लोग भूले ना और आप लोग गलती ना करें सेंटेंस को पढ़ने या फिर लिखने के दौरान, ठीक है। तो यहाँ पर नुगुन्ना चिपका दिए तो ये हो गया वह क्यों। और ज्ञापन, ज्ञापन तो लिखना तो आप लोग को आता ही है, बताई भी थी इसके पहले वाले वीडियो में, ये हम लोगों के चैनल का नाम है, तो आप लोगों को बेशक पता होगा, गे या हो गया ना, और प और ना, पन, ज्ञापन हो गया। और एकेडमी, एकेडमी अलिफ के नीचे ज़ेर मानकर ए, और फिर ये हो गया काफ के नीचे ज़ेर और बड़ी ए मानकर के, और फिर डाल से ड, और मीम के नीचे ज़ेर और छोटी ए मानकर मी। तो Gyapan academy से किस तरह से लिखा जाएगा, सीन से सौ और सीन के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ए जोड़ दीजिए, सीन के नीचे ज़ेर और बड़ी ए जोड़कर क्या हो गया, से। और पढ़ता, पढ़ता प को उर्दू में पे कहते हैं, और इसी में ढ जोड़ दीजिए, ये हो गया ढ, और इसी में ते जोड़कर अलिफ जोड़ दीजिए तो ता हो जाएगा, प ढ ता। देखिए अगर आप लोगों को धुंधला दिखाई दे रहा है, साफ नहीं दिखाई दे रहा है, तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए। वीडियो के कोने में थ्री डॉट आता है, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ाने का ऑप्शन आएगा। चार सौ अस्सी पिक्सल नहीं तो सेवन ट्वेंटी पिक्सल में कर कर देखेंगे तो एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा। फिर भी नहीं क्लियर दिखाई देता है तो आप लोग जूम कर दें। अभी मैं लिख रही हूँ ना, तो जहाँ पर मैं लिख रही हूँ जूम कर सकते हैं आप लोग, और जूम करके बड़ा करके आप लोग देख सकते हैं। यूट्यूब ने जूमिंग का भी सिस्टम दे दिया, तो आप लोग जूम कर ले जब मैं लिख रही हूँ तो, ठीक है। अब देखिए है, ह को उर्दू में क्या कहते हैं, ह को उर्दू में कहते हैं हे, और यहाँ पर क्या है, है तो है लिखना तो मैं आप लोगों को बताई ही हूँ, इस तरह से लिखा जाएगा है, क्योंकि ऊपर बिंदु वाला ना तो नहीं है तो नॉर्मली इस तरह है रहेगा। और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए, वह क्यों Gyapan academy से पढ़ता है, ठीक है। सलीमा दिल्ली में कहाँ रहती है, ये है हिंदी में। अब आप लोग आई होप कॉपी कलम लेकर बैठे होंगे तो वीडियो को पॉज कर कर ज़रा इसको खुद से बनाने की कोशिश कीजिए, खुद से खुद से उर्दू में लिखने की कोशिश कीजिए। इस तरह आप लोगों को पता भी चलेगा कि हाँ जो कुछ भी मैं समझ पा रहा हूँ उसको लिख पा रहा हूँ कि नहीं, या फिर पढ़ पा रहा हूँ कि नहीं, या फिर पढ़ पा रही हूँ कि नहीं, ठीक है, जो भी हो। तो सलीमा दिल्ली में कहाँ रहती है, अब चलिए मैं इसको उर्दू में लिख कर बताती हूँ। सौ है, सीन लिख दीजिए, सीन से सौ हो गया, और ली है, जूम कर लीजिएगा, जब मैं लिख रही हूँ तो जूम कर लेना है ताकि बड़ा बड़ा दिखाई दे। और उसके बाद से ली है, लाम से ला होता है और लाम के नीचे ज़ेर मानकर इसमें छोटी ये जोड़ दिए, तो लाम के नीचे ज़ेर और छोटी ये जुड़कर ये हो गया ली। और मीम, मीम इसी में चिपका दीजिए ऐसे, और मीम में अलिफ जोड़ दीजिए तो माँ हो जाएगा, तो सलीमा, सलीमा लिखा गया। और दिल्ली, देखिए भले ही हिंदी में दिल्ली लिखा जाता है लेकिन उर्दू में देहली लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है, देहली। देखिए दाल के नीचे ज़ेर जुड़कर दे, हे से ह, लाम के नीचे ज़ेर और छोटी ये जुड़कर ली, तो देहली, इस तरह देहली लिखा जाता है, लेकिन इसको पढ़ा जाता है दिल्ली, ठीक है। उर्दू में दहली लिखा जाता है लेकिन क्या पढ़ा जाता है इसको, दिल्ली पढ़ा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। वैसे तो देखा जाए तो दिल्ली इस तरह से भी लिखा जाता है और इस तरह से भी लिखा जाता है, दोनों तरह से लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, दोनों तरह लिख सकते हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस तरह से भी लिख सकते हैं या फिर इस तरह से लिख सकते हैं। दाल के नीचे ज़ेर जुड़कर छोटी वाली दी हो जाएगा और लाम के नीचे ज़ेर और छोटी ये जुड़कर ली, दिल्ली, ठीक है। में, मौ को उर्दू में क्या कहते हैं, मौ को उर्दू में कहते हैं मीम, और इसी में ये जोड़कर नुगुन्ना जोड़ दिए तो मीम के नीचे ज़ेर और छोटी जुड़कर में और नुगुन्ना में, ये क्या हो गया में, क्योंकि ऊपर बिंदु वाला ना है उसके लिए नुगुन्ना का यूज़ किया गया है। कहाँ, क को उर्दू में कहते हैं काफ, तो ये काफ लिख दिया गया, ठीक है।
काफ लिख दिया गया। चलिए, और यहाँ पर हा है, हा, हा को उर्दू में कहते हैं हे, और हे जब किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है तो अपना शक्ल इस तरह बना लेती है, आप लोगों को तो पता ही होगा। और हे में अलिफ जोड़ दीजिए तो ये हो गया हा, तो क हा, कहा हो गया। लेकिन यहाँ पर क्या है, कहाँ, यानी कि ऊपर वाला, ऊपर में क्या है, चांद वाला नौ है, तो चांद वाला नौ को उर्दू में क्या कहते हैं, नून गुन्ना कहते हैं। तो यहाँ पर नून गुन्ना ले जाकर चिपका दीजिए, ठीक है। तो काफ से क, हे में अलिफ जुड़कर हा और नू गुन्ना, कहाँ, ठीक है। उसके बाद से रहती, र को उर्दू में कहते हैं रे, और ये हो गया, रुक जाइए मैं आप लोगों को समझाती हूँ। रे से रा हो गया, हा हो गया ये, हे से ह, और फिर ती, ता को उर्दू में कहते हैं ते, और इसी के नीचे ज़ेर मानकर छोटी जोड़ दिए तो ती। तो देखिए र ह ती, रहती, और फिर है। देखिए तो ऊपर बिंदु वाला ना तो नहीं है, ऊपर बिंदु वाला ना नहीं है, यानी कि नॉर्मल ये है है, तो इसको उर्दू में इस तरह से लिख देंगे, ठीक है। वह कहाँ रहती है, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। देखिए यहाँ पर बिंदु वाला न था ये वाले हैं में, तो इसको इस तरह लिखा गया, ठीक है। अगर नॉर्मल है रहेगा तो इसको इस तरह से लिखा जाएगा। अक्सर लोग इसी में गलती कर देते हैं, वो है को है लिख देते हैं या फिर हैं को है लिख देते हैं, इसी में लोग गलती करते हैं। आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। हम लोग कैसे सोच पाते हैं, तो ह म, हम पहले लिख दीजिए, इसको मैं मिटा दूँ, रुक जाइए पहले मैं इसको मिटा देती हूँ, ये मिट गया। फिर हम पहले लिखिए, ये हो गया हम, ठीक है। उसके बाद से क्या है, लोग, हम तो लिखा गया, लोग, लोग इस तरह से लिख दीजिए, हम लोग कैसे। अब यहाँ पर बात आती है कैसे, कैसे लिखें, कैसे को कैसे लिखें, ठीक है ना। तो देखिए आसान है लिखना, काफ से क होता है, लिख दिए काफ से क। उसके बाद से ऐ की मात्रा है क में, यानी कि कै बनाने के लिए काफ के ऊपर ज़बर मानकर इसमें छोटी, इसमें बड़ी ये जोड़ देंगे, तो काफ के ऊपर ज़बर और बड़ी ये जोड़कर ये हो जाएगा कै, हो गया ना कै। और फिर से है, सौ को उर्दू में कहते हैं सीन, तो यहाँ पर सीन लिख दिए, और से में एक ही मात्रा है, ठीक है, यानी कि सौ में एक ही मात्रा है। से बनाने के लिए इसे सीन के नीचे ज़ेर मानकर और बड़ी ये जोड़ देंगे, तो ये हो जाएगा सीन के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़कर से, तो ये हो गया कै और ये हो गया से, कैसे। तो हम लोग कैसे सोच है, सीन से सौ और ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दीजिए, सो हो जाएगा और च, सोच। हम लोग कैसे सोच, और फिर क्या है पाते, पे में अलिफ जुड़कर ये हो गया पा, और फिर ये हो गया ते के ऊपर ते है ना, अच्छा ते के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़कर ते, ते के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़कर ते, तो पा ते, पाते और है, हम लोग पाते हैं। अच्छा यहाँ पर है रहेगा, ऊपर बिंदु वाला न रहेगा। देखिए जिस तरह मैं अभी यहाँ पर बिंदु वाला न देना भूल गई थी, इस तरह हिंदी में भी आप लोगों को कहीं कहीं इस तरह नहीं दिया गया रहता है, बिंदु वाला न इस तरह का नहीं दिया गया रहता है। तो आप लोगों को अपने दिमाग का यूज़ करना है। आप लोग तो खुद खुद समझदार हैं, काफ़ी समझदार, ब्रिलियंट माइंड है आप लोगों का, तो आप लोग खुद दिमाग लगाएंगे कि यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट क्या है, हम लोग। हम लोग क्या है, एक प्लूरल है। हम लोग कैसे सोच पाते हैं, लास्ट में है रहेगा क्योंकि ये प्लूरल है। अगर रहता ये सेंटेंस कि वह कैसे सोच पाती है, तो उसके लिए है यूज़ होगा, ऊपर बिंदु वाला ना नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि वो सिंगुलर है, वह कैसे सोच पाती है, यानी कि जो सब्जेक्ट है वो सिंगल है, सिंगुलर है। लेकिन यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो प्लूरल है, हम लोग, यानी कि एक से ज़्यादा लोग हैं, तो यहाँ पर नॉर्मली बात है कि है का यूज़ होगा, लास्ट में बिंदु वाला न रहेगा। तो आप लोगों को खुद से दिमाग यूज़ करना है, सेंस लगाना है, और कहाँ पर है रहेगा और कहाँ पर है रहेगा ये आप लोग को खुद तय करना होगा, ठीक है। तो हम लोग कैसे सोच पाते हैं रहेगा, ऊपर बिंदु वाला न रहेगा, तो इसके लिए आप लोग ये वाले हैं का यूज़ कीजिए, ठीक है। अगर यहीं पर रहता कि वह कैसे, वह कैसे सोच पाती है, तो यहाँ पर ऊपर बिंदु वाला नहीं, ना नहीं रहता, सिर्फ ये है, बस हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वह जो है ना, ये एक सिंगुलर है, यानी कि सिंगल व्यक्ति है, वह कैसे सोच पाती है, इसीलिए यहाँ पर है है। लेकिन यहाँ पर प्लूरल का बोध हो रहा है ना, एक से ज़्यादा लोगों का बोध हो रहा है, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर है। तो इस तरह आप लोग को, इसको भी आप लोग लिख सकते हैं ना, वह फिर कैसे, ज़रा मैं फास्ट लिखती हूँ ना तो हैंड राइटिंग पता ही नहीं चलता है, वह और फिर कैसे, इस तरह से लिखा जाएगा, कैसे और सोच, ये हो गया सोच, और पाती, पाती ये हो गया, और है, इस तरह रहेगा, वो कैसे सोच पाती है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कैसे सिंपल प्रेजेंट टेंस को, सिंपल प्रेजेंट टेंस के सेंटेंसेस को उर्दू में लिखा जाता है। I hope समझ में आ गया होगा हर एक चीज़। ये ऐसे सेंटेंसेस थे जिसके लास्ट में ता है, ती है और ते है था। अब हम लोग इसके नेक्स्ट पार्ट यानी कि UFB के पार्ट 35 में ये सीखेंगे कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के सेंटेंसेस को उर्दू में कैसे लिखा जाता है, यानी कि उस तरह के सेंटेंसेस जिसके लास्ट में रहा है, रही है और रहे हैं होता है। जैसे कि वह खेल रहा है, वह जा रहा है, वह दौड़ रही है, वे लोग हंस रहे हैं, ठीक है। तो जिसके लास्ट में रहा है, रही है, रहे हैं रहेगा, उस तरह के सेंटेंसेस को उर्दू में कैसे लिखा जाता है, इसको हम लोग नेक्स्ट पार्ट में समझेंगे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं इसका तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए स्क्रीनशॉट। लेकिन हाँ, अभी तो आप लोगों को होमवर्क देना बाकी है ना, तो चलिए अब मैं बोर्ड मिटाती हूँ और आप लोगों को एक दो होमवर्क नहीं दूंगी, बल्कि काफ़ी संख्या में आपको होमवर्क दूंगी। पहले आप लोग लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट।
हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बोर्ड पर मैं आप सभी लोगों के लिए होमवर्क लिख दी हूँ और फास्ट थोड़ा लिखी हूँ तो हो सकता है कि हैंडराइटिंग आप लोगों को देखने में अच्छी ना लगे, लेकिन हाँ होमवर्क आप लोगों के लिए काफ़ी टफ होने वाला है। देखिए इन सभी जितना भी सेंटेंसेस आठ है टोटल, आठ सेंटेंसेस को मैं यानी कि जुमले को मैं हिंदी में लिख दी हूँ, आप लोगों को इसको उर्दू में लिखना है। आई होप आप लोग कॉपी कलम लेकर बैठे होंगे, होमवर्क में बनाना है और आठों के आठों सेंटेंसेस को सबसे पहले आप लोग कॉपी में हिंदी में लिख लीजिएगा और उसके बाद से उसको उर्दू में लिखने की कोशिश कीजिएगा। और आप लोग ज़रूर हो सकेगा तो आप लोग कमेंट में भी लिख कर बता सकते हैं, नहीं तो इसके नेक्स्ट वीडियो में पार्ट 34 में इसका आंसर बताऊंगी ताकि आप लोग मिला सकें कि आप लोग सही लिखे हैं कि नहीं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला सेंटेंस है जुमला, क्या वह मस्जिद जाती है, ये आप लोग को उर्दू में लिखना है। उसी तरह है क्या रुकैया बाज़ार से खिलौने लाती है, इसको भी आप लोगों को लिखना है। ठीक है, आप लोग सबसे पहले ना यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, आई होप आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। चलिए इन सभी सेंटेंसेस को आप लोग को उर्दू में लिखना है। पढ़ भी दे रही हूँ एक बार। क्या वह मस्जिद जाती है, क्या रुकैया बाजार से खिलौने लाती है, हम लोग क्यों शर्मिंदगी महसूस करते हैं। सोचिए इतना टफ टफ आप लोगों को दी हूँ और अगर आप लोग सच में समझे हैं और जो कुछ भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ अगर पढ़े हैं दिल से सच्चे मन से, तो आप लोग आसानी से इसको उर्दू में लिख सकते हैं। एक परसेंट भी आप लोगों को दिक्कत नहीं होगी। अगर दिक्कत होगी भी थोड़ा बहुत तो वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को क्लियर कर दूंगी, आप लोग टेंशन फ्री रहिए। लेकिन होमवर्क को ज़रूर बनाने की कोशिश कीजिए और इसको उर्दू में लिखने की कोशिश कीजिए। हम लोग क्यों शर्मिंदगी महसूस कर रहे हैं, करते हैं, यहाँ पर कर रहे हैं नहीं करते, क्योंकि रहा है रही वाला तो है नहीं, करते हैं। ठीक है, इसको मैं और यहाँ पर लिख दे रही हूँ, कभी कभी लिखने में भी गलती हो जाती है। ठीक, कैसे सभी लोग इबादत करते हैं, ईद के दिन सभी लोग एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। सोचिए कितना अच्छा अच्छा सेंटेंस लिखी हूँ। सभी ताहे तीहे तेहे वाला ही है, कोई भी रहा है रही है वाला नहीं है, सभी ताहे तीहे वाला है। ठीक है, तुम लोग मंदिर क्यों जाते हो, काम से फुर्सत मिलने के बाद अमीना कहाँ जाती है, वे लोग हर रोज़ किसे डराते धमकाते हैं। ये था आप लोगों का सेंटेंस जिसको आप लोगों को किसी भी परिस्थिति में बनाना है, ये आप लोगों का होमवर्क है। मैं तो सोच रही थी मतलब और भी ज़्यादा आप लोगों को होमवर्क दे दी दे दूँ, क्योंकि ये तो हिंदी से उर्दू बनाने वाला हो गया ना, इसको उर्दू में आप लोग को लिखना है। और मैं सोच रही थी कि उर्दू भी लिखा हुआ दे दूँ और आप लोगों को उसको हिंदी में लिखना है। एक काम करती हूँ, दे ही देती हूँ। इस तरह दोनों मतलब पढ़ने का भी प्रैक्टिस हो जाएगा और लिखने का भी प्रैक्टिस हो जाएगा। इस हिंदी से अगर आप लोग उर्दू में लिखेंगे तो लिखने का प्रैक्टिस हो जाएगा। अब मैं उर्दू लिखा हुआ देती हूँ और उसको आप लोगों को पढ़कर कमेंट में लिख कर बताना है कि क्या लिखा हुआ है, मतलब पढ़ना है आप लोगों को कि क्या लिखा हुआ है। तो चलिए बोर्ड मिटाकर और मैं आप लोगों को अब उर्दू में लिखा हुआ देती हूँ और उसको आप लोगों को पढ़ना है। चलिए यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट।
अब आइए यहाँ पर ध्यान दीजिए, बोर्ड पर मैं उर्दू में लिख दी हूँ पांच सेंटेंसेस को। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं क्यों इतना होमवर्क दे रही हूँ। देखिए इसके पीछे की जो मेरी मंशा जो है वो यही है कि ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकें। अभी आप लोग पढ़ेंगे सेंटेंसेस को, पढ़ने की कोशिश करेंगे, जो नहीं समझ में आएगा उसमें दिमाग लगाएंगे कि आखिर ये क्या पढ़ा जाएगा, ठीक है। फिर भी आप लोग उसे नहीं पढ़ा नहीं पढ़ पाएंगे तो जब मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको पढ़ कर बताऊंगी तो जब आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि अच्छा हाँ ये ये पढ़ा जाता है, मैं तो ये पढ़ रहा था या फिर मैं ये पढ़ रही थी। तो इस तरह आप लोगों को वो जो लफ्ज़ है ना परमानेंट हमेशा के लिए याद हो जाएगा कि अच्छा इसको ये पढ़ा जाता है, इसको ये पढ़ा जाता है, इसको ये पढ़ा जाता है। तो इस तरह प्रैक्टिस होगा, जितना ही ज़्यादा लिखेंगे और पढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा आप लोगों को प्रैक्टिस होगा और उतना ही जल्दी आप लोग उर्दू को सीखेंगे, ठीक है। तो जितना होमवर्क दिया जा रहा है आप लोग ज़रूर बनाइए। तो ये पांचों सेंटेंसेस है, इसको पढ़ने की कोशिश कीजिए। अगर आप लोग पढ़ पा रहे हैं तो कमेंट में लिखिए कि हाँ ये क्या क्या लिखा गया है, पढ़कर और लिख कर बताइए। अगर आप लोग हंड्रेड परसेंट सही आंसर देते हैं तो आप लोग को Gyapan academy की तरफ से हर्ट मिलेगा। अगर नहीं पढ़ पाते हैं तो जितना ज़्यादा हो सके आप लोग एफर्ट लगाइए, कोशिश कीजिए कि आप लोग पढ़ सकें, और नहीं पढ़ पाते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में तो इसका सोल्यूशन बताऊंगी, पढ़कर बताऊंगी, आप लोग टेंशन फ्री रहिएगा। तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए। सबसे पहले आप अपने कॉपी में इन पाँचों सेंटेंस को जिस तरह मैं उर्दू में लिखी हूँ ना लिख लीजिएगा और तब इसको हिंदी में लिखने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया तो वीडियो को लाइक करके ही जाना है आप लोगों को, और जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को दूसरों तक पहुँचाने की कोशिश कीजिए। इट मीन्स आप लोग शेयर कीजिए, आप लोगों के जितने भी छोटे बड़े भाई बहन, जितने भी आपके आसपास आस पड़ोस के जितने भी लोग हैं, जितने भी आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने लोग हैं, चारों तरफ शेयर कर दीजिए, स्टेटस वगैरह लगा दीजिए, ठीक है। आप अपना एक अहम योगदान दीजिए उर्दू को बढ़ावा देने, उर्दू का विस्तार करने में, ठीक है ना। और चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।